आईपीएल 2022 के सीजन में Delhi Capitals टीम के कप्तान Rishabh pant का मैच के दौरान गुस्सा होना उन पर भारी पड़ गया है। दरअसल आईपीएल ने आचार संहिता के उल्लंघन का दोषी मानते हुए बतौर सजा पंत पर जुर्माना लगाया है। उनके साथ ही टीम के तेज गेंदबाजी ऑलराउंडर शार्दुल ठाकुर और असिस्टेंट कोच प्रवीण आमरे पर भी जुर्माना लगाया गया है। दरअसल दिल्ली टीम ने 22 अप्रैल को राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ मैच खेला था, जिसमें Rishabh pant की टीम को 15 रनों से हार झेलना पड़ा था। इसी मैच के आखिरी ओवर में नो बॉल को लेकर बहस भी हुई थी। इस दौरान Rishabh pant ने गुस्से में अपने बल्लेबाजों को वापस बुलाने का इशारा कर दिया। इसके लिए उन्होंने आमरे को भी मैदान पर भेज दिया था। वहीं शार्दुल ने इस मामले में दोनों का साथ दिया था। बता दें कि इसी को लेकर उन्हें आचार संहिता के उल्लंघन का दोषी पाया गया है और उन पर मैच फीस का 100% जुर्माना लगाया गया है। ऋषभ ने इस आरोप और जुर्माने को कबूल भी कर लिया है। वहीं शार्दुल ठाकुर पर मैच फीस का 50% जुर्माना लगाया गया है। उन्होंने भी इसे स्वीकार कर लिया है। मालूम हो कि Rishabh pant को आईपीएल आचार संहिता के लेवल 2 के तहत आर्टिकल 2.7 नियम के उल्लंघन का दोषी पाया गया है, जबकि शार्दुल को आईपीएल आचार संहिता के लेवल 2 के तहत आर्टिकल 2.8 नियम के उल्लंघन का दोषी पाया गया है। लेकिन अंपायर से बहस करने और अपने खिलाड़ियों को वापस बुलाने के लिए मैदान में अंदर आने वाले दिल्ली टीम के असिस्टेंट कोच प्रवीण आमरे को कुछ ज्यादा ही सजा मिली है। उन पर मैच फीस का 100% जुर्माना तो लगाया ही गया है, साथ ही उन्हें अगले एक मैच के लिए बैन भी कर दिया गया है। बताते चले कि आमरे को आईपीएल आचार संहिता के लेवल 2 के तहत आर्टिकल 2.2 नियम के उल्लंघन का दोषी पाया गया है। मैच में 223 रनों के टारगेट का पीछा करते हुए दिल्ली टीम को आखिरी ओवर में जीत के लिए 36 रनों की जरूरत थी। इसके तहत जीत के लिए हर बॉल पर सिक्सर जरूरी हो गया था। आखिरी ओवर ओबेड मैकॉय ने किया, जबकि क्रीज पर रोवमैन पावेल और कुलदीप यादव मौजूद थे। ऐसे में रोवमैन ने मैकॉय की शुरुआती 3 बॉल पर 3 लंबे सिक्सर मारे। यही तीसरी बॉल पर डगआउट में बैठे Rishabh pant ने विरोध करते हुए इसे कमर से ऊपर वाली नो बॉल बताया, जबकि अंपायर ने ऐसा कोई फैसला नहीं दिया था। तभी अंपायर के फैसले से गुस्साए पंत ने दोनों बल्लेबाजों को वापस बुलाने का इशारा कर दिया था। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।